हेलो दोस्तों, मैं सतीश मिश्रा आज आपके लिए लेकर आया हूँ हज़ार जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेट नंबर सेवन, जो आपके सभी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला। चाहे आपका कोई भी एग्जाम हो, जैसे railway group D, railway JE, RRB NTPC और एसएससी का कोई भी एग्जाम, इन सभी एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। इसलिए आप हमारे इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर से ज़रूर देखें और जितना हो सके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी वीडियो का पूरा पूरा लाभ उठा सके और आने वाले एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सके। तो अब मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए चलता हूँ अपने आज के पहले प्रश्न की ओर। हमारा आज का पहला प्रश्न है, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? आपको बताना है कि वायु में जो ध्वनि की चाल होती है वह कितना होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 332 मीटर प्रति सेकंड। कितना? 332 प्रति मीटर सेकंड वायु में ध्वनि की चाल होती है। दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि ध्वनि की चाल सबसे अधिकतम किसमें होती है, तो जब भी पूछा जाएगा कि ध्वनि की चाल सबसे अधिकतम किसमें होती है तो उसका सही आंसर हो जाएगा ठोस। ध्वनि की चाल सबसे अधिकतम ठोस में होती है, ये ध्यान रखिएगा, नोट कर लीजिएगा इसे। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, आवर्त सारणी का कौन सा समूह निष्क्रिय गैस समूह है? यहाँ आपको बताना है कि आवर्त सारणी में कौन सा ऐसा समूह है जो निष्क्रिय गैस समूह है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, अठारहवां समूह और जीरो। देखिए दोस्तों, ए और बी दोनों यहाँ पे आंसर होगा, क्योंकि हम लोग अठारहवां समूह को ही शून्य समूह के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए यहाँ पे दोनों ऑप्शन होगा। दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि आवर्त सारणी में कुल कितने तत्व हैं। आपसे पूछा जाएगा कि ये आवर्त सारणी में कुल कितना तत्व है, तो आपका आंसर होगा 118। आप इसे भी नोट कर लीजिएगा, पूछा जाता है एग्जाम में। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, किस वैज्ञानिक ने जी का मान ज्ञात किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हेनरी। किसने? तो हेनरी ने जी का मान ज्ञात किया था। दोस्तों यहाँ जी का मतलब होता है गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक से है। जी का मतलब जो है वो गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक से है, ध्यान रखिएगा गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सी ऊर्जा ऊंचाई के साथ घटती या बढ़ती है? यहाँ आपको बताना है कि वह कौन सी ऊर्जा है जो ऊंचाई के साथ घटती या बढ़ती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्थितिज ऊर्जा ऊंचाई के साथ घटती या बढ़ती है, ये आपको ध्यान में रखना। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है, जब एक धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या बनता है? यहाँ आपको बताना है कि जब एक धातु किसी ऑक्सीजन के साथ जब अभिक्रिया करता है तो वह क्या बनाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, धात्विक ऑक्साइड बनाता है। क्या जब एक धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो वह धात्विक ऑक्साइड बनाता है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, जब कोई व्यक्ति नाव नदी के किनारे कूदता है तो पीछे की ओर जाती है, यह कौन सा नियम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूटन का तीसरा नियम। दोस्तों यहाँ पर न्यूटन वैज्ञानिक जो है इन्होंने कुल मिलाकर तीन नियम दिए थे। कितना यहाँ पर जो न्यूटन वैज्ञानिक है उन्होंने तीन नियम दिए थे, ये आपको ध्यान में रखना है। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि न्यूटन ने कितना नियम दिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन। न्यूटन ने कुल मिलाकर तीन नियम दिए हैं। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, जब एक संपीड़ित खींची हुई स्क्रीन को छोड़ा जाता है तो स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाता है। यहाँ आपको बताएं, जब एक संपीड़ित यानी कि खींची हुई स्प्रिंग जो होता है उसको छोड़ा जाता है तो वह किस स्थितिज ऊर्जा में बदल जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, गतिज ऊर्जा या काइनेटिक ऊर्जा। दोस्तों यहाँ पर गतिज ऊर्जा को इंग्लिश में काइनेटिक ऊर्जा कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में बहुत बार ये पूछा भी गया है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, चाल, दूरी और समय का सही संबंध क्या होता है। यहाँ आपको बताना है कि चाल, दूरी और समय का जो संबंध होता है उसका सही संबंध क्या होता है, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, S equal to D by T. इसको देखिए दोस्तों, हम लोग इस तरह भी लिख सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये बार बार पूछा भी जाता है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है, दो या दो से अधिक रूपों में किसी तत्व का होना जिसमें भौतिक गुण अलग लेकिन रासायनिक गुण समान होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, अपरूपता, एलोट्रॉपी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपरूपता को ही एलोट्रॉपी भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये दोनों में से कुछ भी आपको ऑप्शन में दिया जा सकता है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, पुरुष प्रजनन विभाग में कहाँ जनन कोशिका निर्माण होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, वृषण और टेस्टिस। वृषण को ही हम लोग टेस्टिस कहते हैं। देखिए यहाँ पर टेस्टेड लिखा गया है, जो टेस्टेड नहीं होगा टेस्टेज, यहाँ पर डी के जहाँ पर एस होगा, ये आपको ध्यान रखना टेस्टेड। दोस्तों यदि आपको ये प्रश्न अच्छे लग रहे हैं तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आपके दोस्त वीडियो का पूरा पूरा लाभ उठा सके और आने वाले एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सके। तो अब हम आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा हार्मोन पौधों में कोशिका वृद्धि और कोशिका विभेदीकरण को बढ़ावा देता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सिन। क्या? तो ऑक्सिन जो है वह हार्मोन में कोशिका वृद्धि और कोशिका विभेदीकरण को बढ़ावा देता है। दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है पौधों की पत्ती होती है उसका रंग हरा क्यों होता है। आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि पौधों में जो पत्ती होती है उसका रंग हरा किस कारण से होता है, तो उसका कारण होता है क्लोरोफिल। क्या? तो क्लोरोफिल के कारण पौधों में जो पत्ती होती है उसका रंग हरा होता है। ये आप नोट कर लीजिएगा, एग्जाम के लिए आपका काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर।
हमारा अगला प्रश्न है, दो न्यूरॉन के बीच के स्थान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिनेपस। दो न्यूरॉन के बीच के स्थान को सिनेपस कहा जाता है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा बल सौर मंडल की संरचना को बनाए रखता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुरुत्वाकर्षण बल सौर मंडल की संरचना को बनाए रखता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है, ऐसी क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उपरोक्त दोनों, वायवीय श्वसन या एरोबिक रेस्पिरेशन। वायवीय श्वसन या एरोबिक रेस्पिरेशन। देखिए यहाँ पर वायवीय श्वसन को ही एरोबिक रेस्पिरेशन भी कहा जाता है। ये दोनों में से कोई भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर दोनों को लिख दिया, आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कौन सी क्रिया होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अवायवीय यानी कि एनारोबिक रेस्पिरेशन, अवायवीय क्रिया या फिर एनारोबिक रेस्पिरेशन, ये दोनों आपको दिया जा सकता है ऑप्शन में, ये भी आपको ध्यान रखना है। पहले पूछा गया था कि उपस्थिति में कौन सी क्रिया होती है, तो वायवीय क्रिया होती है, और यहाँ पे पूछा जा रहा है अनुपस्थिति में, तो अनुपस्थिति में अवायवीय क्रिया होती है, यह आपको ध्यान में रखना है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, पॉलिश सतह पर प्रकाश की एक किरण सतह पर मिलने के बाद उसी माध्यम में लौटती है, उसे क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परावर्तन। परावर्तन कहा जाता है। पॉलिश सतह पर प्रकाश एक किरण की सतह पर मिलती है तो उस माध्यम को परावर्तन कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये एग्जाम बहुत ज़्यादा एसएससी और यूपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला हमारा अगला प्रश्न है, जानवरों का सबसे बड़ा समूह क्या कहलाता है? यहाँ आपको बताना है कि जानवरों का सबसे बड़ा समूह जो होता है उसे क्या कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, phylum Arthropoda. देखिए आपको ऑप्शन में फाइलम भी दे सकता है और ऑर्थोपोडा भी दे सकता है, तो ये आपको दोनों ध्यान में रखना है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, जब हथेली पर एसीटोन डालते हैं तब हथेली पर ठंडक क्यों महसूस होती है? आपको बताना है जब अपने हथेली पर एसीटोन डालते हैं तब हमारे हथेली पर ठंडक क्यों महसूस होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाष्पन के कारण। क्यों? तो वाष्पन के कारण जब एसीटोन हम अपने हथेली पर डालते हैं तो हमें वहाँ पर ठंडक महसूस होती है। दोस्तों आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि एसीटोन का फॉर्मूला क्या होता है। बहुत बार आपसे एग्जाम में ये पूछा भी गया है क्वेश्चन कि एसीटोन का फॉर्मूला क्या होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा C three H six O. क्या C three H six O acetone का फॉर्मूला होता है। आप इसे नोट्स कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में ये पूछा गया है रेलवे के एग्जाम में। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न। हमारा अगला प्रश्न है, किस तत्व को वंडर एलिमेंट के नाम से जाना जाता है? आपको बताना है कि किस तत्व को वंडर एलिमेंट के नाम से जाना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, titanium. Titanium को वंडर एलिमेंट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों टाइटेनियम एक प्रकार का धातु होता है, ये आपको ध्यान में रखना है कि टाइटेनियम एक प्रकार का धातु होता है, ये आपको माइंड में सेट कर लेना है, एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों टाइटेनियम का सिंबल टी आई होता है। क्या? तो टाइटेनियम का सिंबल जो होता है वो टी आई होता है, आप इसे भी नोट कर लीजिएगा। और इसका परमाणु क्रमांक 22 होता है, 22। कितना? इसका परमाणु क्रमांक 22 होता है, ये भी आपको याद रखना। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है, किसी ऊंचाई पर एक वस्तु की स्थितिज ऊर्जा क्या कहते हैं? यहाँ आपको बताना है किसी ऊंचाई पर एक वस्तु की स्थितिज ऊर्जा जो होती है उसे क्या कहते हैं। तो इसका सही, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुरुत्वाकर्षण स्थितिज ऊर्जा। क्या गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहते हैं? किसी ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा को हम लोग गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार ये रिपीटेड क्वेश्चन भी है। तो अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 21, और यह हमारे इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है। किस वैज्ञानिक ने रासायनिक संयोजन का नियम दिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Dalton. Dalton ने रासायनिक संयोजन का नियम दिया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, इसलिए आप इसको नोट्स कर लीजिएगा। दोस्तों डाल्टन ने कहा था सभी तत्व यौगिक या मिश्रण हो परमाणु कहा जाता है। यहाँ डाल्टन जो थे उन्होंने कहा था जो भी तत्व यौगिक या मिश्रण होते हैं उन सभी को हम लोग परमाणु कहते हैं। ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों ये पे हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको यह प्रश्न अच्छे लगे होंगे। तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी वीडियो का पूरा पूरा लाभ उठा सके और आने वाले एग्जाम में काफ़ी अच्छा स्कोर कर सके। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।